दोस्तों अगले महीने में अगर आप वापस से दस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपका ये जो बैलेंस है ये बीस हजार का हो जाता है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो मैंने सातवें महीने से लेके बारहवें महीने तक जो इंटरेस्ट आपको मिलेगा वो भी कैलकुलेट कर दिया है।
तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे PPF यानी कि public provident fund versus NSC यानी कि national savings certificate. ये दोनों स्कीम्स में इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है, किस प्रकार से आप अपना इनकम टैक्स बचा सकते हो इन दोनों स्कीम्स में इन्वेस्ट करने पे, और कौन सा स्कीम आपको चूज करना चाहिए आपके गोल्स के हिसाब से। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है आपको इन्वेस्ट करने से पहले कि आपके दिमाग में गोल क्या है। एक पर्टिकुलर गोल के हिसाब से ही आपको इन स्कीम्स में इन्वेस्ट करने की जरूरत होती है। दोस्तों अगर आपके दिमाग में एक गोल है कि आपको पांच साल के अंदर एक पर्टिकुलर अमाउंट इकट्ठा करना है तो आप पीपीएफ में इन्वेस्ट नहीं करोगे, क्योंकि पीपीएफ जो स्कीम है ये पंद्रह साल के लिए होता है। और उसी तरफ दूसरी जगह अगर आपको पंद्रह साल बाद या फिर बीस साल बाद एक पर्टिकुलर अमाउंट इकट्ठा करना है तो आप NSC में यानी कि national savings certificate में इन्वेस्ट नहीं करोगे, क्योंकि national savings certificate पांच साल के लिए होता है। तो दोस्तों यही चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आपके दिमाग में एक गोल होना चाहिए कि आपको कितना पैसा इकट्ठा करना है और कितने टाइम में इकट्ठा करना है। दोस्तों पीपीएफ और NSC ये दोनों के ही अपने अपने बेनिफिट्स होते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम बेनिफिट्स भी देखेंगे, हम इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है इन स्कीम्स में ये भी देखेंगे अपने एक्सेल फाइल एग्जांपल्स के जरिए। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको समझ में आए कि किस तरीके से मंथली इंटरेस्ट कैलकुलेट होते हैं पीपीएफ और NSC में। दोस्तों हम ये भी देखेंगे कि आप अपना इनकम टैक्स कैसे बचा पाओगे अगर आप पीपीएफ में या फिर NSC में इन्वेस्ट करते हो। मैं अभिलाष गुप्ता स्वागत करता हूं आपका मेरे इस वीडियो में FinCalC TV पर। तो चलिए शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए FinCalC TV चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट पर्सनल फाइनेंस न्यूज़ सबसे पहले।
तो दोस्तों सबसे पहले चीज मैं आपको ये बता दूं कि पीपीएफ और NSC ये दोनों ही गवर्नमेंट बैक्ड सेविंग स्कीम है, यानी कि जो आपका प्रिंसिपल अमाउंट होगा, जो भी आप इन्वेस्ट करते हो अपना अमाउंट, वो आपका गारंटीड रहता है कि आपको वापस मिल जाएगा। दूसरी चीज ये है दोस्तों कि जो पीपीएफ है ये पंद्रह साल की स्कीम होती है, यानी कि आपका जो भी इन्वेस्टेड अमाउंट है पीपीएफ में ये पंद्रह साल तक लॉक्ड इन रहता है और आपको पंद्रह साल के बाद मैच्योरिटी का अमाउंट जो है वो मिलेगा आपका प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अमाउंट के साथ। दोस्तों इसमें भी थोड़े से एक्सेप्शंस होते हैं कि पांचवें या सातवें साल बाद अगर आपको थोड़ा सा फ्रैक्शन अपने पीपीएफ के अकाउंट से थोड़ा सा अमाउंट अगर आपको चाहिए तो आप उसमें से निकाल सकते हो या फिर आप उस अमाउंट के अगेंस्ट लोन भी ले सकते हो, लेकिन ओवरऑल जो आपका अकाउंट है वो पंद्रह साल तक लॉक्ड इन रहता है और उसके बाद ही आपको पूरा मैच्योरिटी अमाउंट मिलेगा। दूसरी तरफ NSC जो है दोस्तों ये पांच साल तक के लिए लॉक्ड इन रहता है, यानी कि आपका जो इन्वेस्टेड अमाउंट है वो पांच साल तक आपको नहीं मिलेगा। पांचवें साल के बाद आपको मैच्योरिटी अमाउंट मिलेगा आपके प्रिंसिपल और इंटरेस्ट के रूप में।
दोस्तों और एक चीज इंपॉर्टेंट नोट करने की ये है कि ये जो पीपीएफ अकाउंट है उसमें आप हर महीने या फिर हर साल कुछ ना कुछ अमाउंट इसमें डालते रह सकते हो और पंद्रह साल तक वो लॉक्ड इन रहेगा। पंद्रह साल के बाद आपको पूरा अमाउंट मिल जाएगा। लेकिन ये जो NSC है इसमें आपको लमसम अमाउंट इन्वेस्ट करना होता है, यानी कि अगर आपने एक बार लमसम अमाउंट इन्वेस्ट कर दिया इकट्ठा तो आपको वो अमाउंट और फिर इंटरेस्ट उस अमाउंट पे पांचवें साल के बाद ही मिलेगा दोस्तों। दोस्तों ये दोनों स्कीम में मंथली इंटरेस्ट कैलकुलेट होता है, यानी कि आपका जो भी बैलेंस है दोनों ही स्कीम में उस पर आपको मंथली इंटरेस्ट कैलकुलेट होते रहेगा। लेकिन जहां तक कंपाउंडिंग का बेनिफिट है दोस्तों, इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है पीपीएफ और NSC में। पीपीएफ जो है उसमें आपका बारह महीने के बाद कंपाउंडिंग का बेनिफिट मिलता है आपको, लेकिन NSC जो है उसमें आपको हर छह महीने में कंपाउंडिंग का बेनिफिट मिलेगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अब हम बढ़ते हैं अपने एक्सेल फाइल के एग्जाम्पल्स की तरफ, जहां पे हम देखेंगे कि पीपीएफ के अकाउंट में किस तरीके से मंथली इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा और सालाना कंपाउंडिंग का बेनिफिट मिलेगा, और दूसरी तरफ NSC में भी मंथली इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा, लेकिन जो कंपाउंडिंग का बेनिफिट है वो हर छह महीने में होगा।
तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो हम पहले पीपीएफ का जो कैलकुलेटर है वो देखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपका बैलेंस कितना है, तो ये मैंने ज़ीरो रखा है ये सोचकर कि आपका जो अकाउंट है वो आपने अभी तक ओपन नहीं किया है। यहाँ पे थोड़े से लेबल्स हैं दोस्तों, तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने मंथ का लेबल दिया है और ये मंथ्स हैं अप्रैल से लेके मार्च तक। यहाँ पे आपका डिपॉजिट का कॉलम है, यानी कि आप हर महीने अगर आप डिपॉजिट करते हो तो वो वाला अमाउंट आएगा। यहाँ पे बिफोर फिफ्थ या आफ्टर फिफ्थ का कॉलम है, इसका मतलब क्या है कि अगर आप अप्रैल के महीने में इन्वेस्ट करते हो और पाँच तारीख से पहले आप इन्वेस्ट करते हो तो उस महीने का इंटरेस्ट आपको उसी महीने में मिलेगा दोस्तों। लेकिन अगर आप पाँच तारीख के बाद करते हो तो उस महीने का इंटरेस्ट जो आपने उस महीने में डिपॉजिट किया है उसका इंटरेस्ट आपको अगले महीने से मिलना शुरू होगा, यानी कि मई के महीने से मिलना शुरू होगा। तो ये चीज़ हम एग्जाम्पल में भी देखेंगे दोस्तों। यहाँ पे जो है ये इंटरेस्ट रेट का कॉलम है जो कि साल का इंटरेस्ट रेट है दोस्तों। तो ये जो है पर्टिकुलर 7.1% का इंटरेस्ट रेट मैंने लेके रखा हुआ है, ये अज्यूम करके कि 7.1% का जो इंटरेस्ट रेट है ये फिक्स रहेगा हमारे एग्जाम्पल में। दोस्तों ये जो इंटरेस्ट रेट है ये हर क्वार्टर रिव्यू होता है गवर्नमेंट की तरफ से, तो इस पे आपको ध्यान रखने की जरूरत है कि किस क्वार्टर में आपका इंटरेस्ट रेट कितना हो रहा है और उसी हिसाब से आपका जो पीपीएफ अकाउंट है उसमें इंटरेस्ट कैलकुलेट होता है दोस्तों। ये वाला जो कॉलम है यहाँ पे आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट होके डिस्प्ले होगा और यहाँ पे आपका टोटल बैलेंस दिखाई देगा कि करंटली आपका कितना बैलेंस है दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि समझिए अगर आपने अप्रैल के महीने में या फिर किसी भी महीने में अपना अकाउंट ओपन किया है और आपने डिपॉजिट किया है दस हज़ार रुपये, तो हम ये दस हज़ार रुपये की जो अमाउंट है वो यहाँ पे डालेंगे। और जैसे ही मैं एंटर पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे इंटरेस्ट कैलकुलेट हुआ है कि अप्रैल के महीने से आपको उतना इंटरेस्ट मिलना शुरू हो गया जो कि है 59.16। तो दोस्तों ये किस हिसाब से कैलकुलेट हुआ है ये मैं आपको अभी बताता हूँ। उससे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि इंटरेस्ट का जो फॉर्मूला है ये बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है, जो कि मैं आपको पिछले वीडियोस में भी बताते आ रहा हूँ कि इंटरेस्ट जो है आपका इस तरीके से कैलकुलेट होगा कि जो आपका अमाउंट है वो आप उसको मल्टीप्लाई करोगे अपने इंटरेस्ट रेट से और फिर आप उसको डिवाइड करोगे हंड्रेड से। तो ये सेम फॉर्मूला मैंने यहाँ पे अप्लाई किया हुआ है, जिसके हिसाब से आपको यहाँ पे इंटरेस्ट मिला हुआ है। तो ये चीज़ मैं आपको कैलकुलेटर में भी दिखा देता हूँ दोस्तों। तो कैलकुलेटर में कैसे होगा कि आपका ये जो इंटरेस्ट रेट है ये साल का इंटरेस्ट रेट है दोस्तों। तो इसको हम क्या करेंगे कि सबसे पहले महीने का इंटरेस्ट रेट लेके आएंगे, क्योंकि महीने में आपको इंटरेस्ट मिल रहा है। तो हम क्या करेंगे कि ये जो साल का इंटरेस्ट रेट है सेवन पॉइंट वन परसेंट, इसको हम डिवाइड करेंगे ट्वेल्व से, यानी कि आपको महीने का इंटरेस्ट रेट मिल जाएगा। और फिर ये आपका इंटरेस्ट रेट हुआ दोस्तों। तो जैसे मैंने आपको ये बताया कि अमाउंट को आपको इंटरेस्ट रेट से मल्टीप्लाई करना है, तो ये जो इंटरेस्ट रेट है वो मंथली इंटरेस्ट रेट है हमारे इस एग्जाम्पल में। तो इस इंटरेस्ट रेट को हम मल्टीप्लाई करेंगे अपने डिपॉजिट से, जो कि है दस हज़ार रुपये का डिपॉजिट। तो ये मैं दस हज़ार रुपये का जो अमाउंट है वो मल्टीप्लाई किया है मैंने, और फिर उसके बाद हमें डिवाइड करना है हंड्रेड से। तो इस चीज़ को हम डिवाइड करेंगे हंड्रेड से। तो दोस्तों जो हमको वैल्यू मिला है ये देखो, ये जो है 59.16, तो ये सेम वैल्यू आपको इंटरेस्ट के नाम पे मिला है इस महीने में। तो इसी तरह आपको बाकी के महीने में भी सेम इंटरेस्ट मिलेगा अगर आपने दस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट किया है अप्रैल के महीने में। दोस्तों अगले महीने में अगर आप वापस से दस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपका ये जो बैलेंस है ये बीस हज़ार का हो जाता है, और फिर आपका जो इंटरेस्ट है वो इस बीस हज़ार के बैलेंस पे कैलकुलेट होगा दोस्तों। तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि हर महीने अगर आप डिपॉजिट करते जाओ तो उसी हिसाब से आपका जितना बैलेंस होता है उस पर आपको इंटरेस्ट मिलना शुरू हो जाएगा। अब दोस्तों हम ये देखते हैं कि ये जो बिफोर फिफ्थ का फंडा है, यानी कि पाँच तारीख या उससे पहले अगर आपने इन्वेस्ट किया तो उसी महीने में आपको इंटरेस्ट मिलता है। तो समझो अगर आपने मई के महीने में पाँच तारीख के बाद किया तो आपको कितना इंटरेस्ट मिलेगा वो हम देखते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं आफ्टर फिफ्थ कर दूं, यानी कि आपने पाँच तारीख के बाद यहाँ पे ये दस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट डाला हुआ है और एंटर पे क्लिक करूं, तो जैसे कि आप देख सकते हो कि मई के महीने में आपको सिर्फ 59.16 का इंटरेस्ट मिला है। तो ये वाला इंटरेस्ट आपको बीस हज़ार रुपये के बैलेंस पे नहीं, दस हज़ार के बैलेंस पे मिला है, क्योंकि आपने जो मई में दस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट किया है और आपका बैलेंस जिस हिसाब से बीस हज़ार रुपये होता है वो आपने पाँच तारीख के बाद किया है। अगर आपने पाँच तारीख के बाद किया है तो उस महीने का इंटरेस्ट आपको उस महीने में नहीं मिलेगा, लेकिन आपको अगले महीने से मिलेगा, यानी कि जून से मिलेगा। तो इसी तरीके से आपको दिख रहा है कि जून के महीने में आपको एडिशनल इंटरेस्ट मिला है जो कि है 118.33, जो कि है बीस हज़ार रुपये के बैलेंस पे। तो दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ नोट करने की यह है कि अगर आप महीने के हिसाब से इन्वेस्ट करते हो तो पाँच तारीख से पहले ही इन्वेस्ट करो ताकि आपको उस महीने के लिए इंटरेस्ट मिल जाए। दोस्तों अब मैं इसको बिफोर फिफ्थ वापस से कर देता हूँ। अब दोस्तों हम क्या देखेंगे कि ये जो पहला फाइनेंशियल ईयर है ये तो कंप्लीट हो गया। अब क्या होता है कि ये आपका जो बैलेंस है ये आप देख सकते हो कि आपका बीस हज़ार रुपये का आपने इन्वेस्ट किया है और बीस हज़ार के बाद आपको ये इंटरेस्ट मिला है वो है one thousand three hundred and sixty rupees, जो कि इसका पूरा एडिशन किया हुआ है मैंने। तो ये वाला जो इंटरेस्ट है दोस्तों ये मार्च के महीने के अंत में आपके बैलेंस में ऐड हो जाएगा और ये वाला बैलेंस आपका यहाँ पे As a starting balance use होगा दोस्तों। तो अगले साल में क्या होगा कि आपको ये जो इंटरेस्ट मिला है, जो कि इसको हम कहते हैं कंपाउंडिंग का बेनिफिट, इस पे आपको और इंटरेस्ट मिलना शुरू हो जाएगा दोस्तों। तो अगर मैं आपको यहाँ पे 21360 ये वाला अगर मैं बैलेंस डालता हूँ पॉइंट एट रुपीज़, तो जैसे कि आप देख सकते हो आपको उस इंटरेस्ट पे जो आपको पहले साल में मिला था उसमें और ज़्यादा इंटरेस्ट मिलना शुरू हो गया। और उसी तरीके से आपने अप्रैल में और मई में वापस से दस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट किया है, तो आपका जो टोटल इन्वेस्टमेंट्स हो गया है वो है चालीस हज़ार रुपये का। पहले साल में आपने बीस हज़ार का किया, दूसरे साल में भी आपने बीस हज़ार का किया, और चालीस हज़ार के बाद आपका जो दूसरे साल के बाद बैलेंस हो जाता है वो होता है forty four thousand two hundred and thirty eight. ये जो बैलेंस है दोस्तों, ये वाला इंटरेस्ट जो है उसको ऐड करने के बाद है। तो दोस्तों इसी तरीके से आपका जो मंथली इंटरेस्ट है वो पीपीएफ में कैलकुलेट होता है और हर बारह महीने में, यानी कि मार्च का जो महीना है उसके एंड में, यानी कि हम कहते हैं कि फाइनेंशियल ईयर के एंड में आपका जो इंटरेस्ट है वो पूरा इंटरेस्ट, पूरा साल का इंटरेस्ट ऐड हो जाएगा आपके बैलेंस में, और उस बैलेंस पे आपको अगले साल से और ज़्यादा इंटरेस्ट मिलना शुरू हो जाएगा। इसीलिए हम कहते हैं कि पीपीएफ में एनुअल कंपाउंडिंग होता है, ईयरली कंपाउंडिंग का बेनिफिट हमें पीपीएफ में मिलता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं कि एनएससी यानी कि national savings certificate, इसमें आपका मंथली इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है और किस हिसाब से आपका हर छः महीने में कंपाउंडिंग का बेनिफिट आपको मिलता है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने डिपॉजिट जो है वो वन लाख रुपीस का डाल के रखा हुआ है। यहाँ पे ये जो है मंथ्स है, यानी कि मंथ वन से लेके मंथ ट्वेल्व तक है। और ये जो इंटरेस्ट रेट है दोस्तों, ये मैंने फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट पकड़ा है, ये अज्यूम करके कि आपका सिक्स पॉइंट एट परसेंट का इंटरेस्ट रेट आपको मिल रहा है। यहाँ पे आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा और यहाँ पे कितना बैलेंस है वो आपको दिखेगा दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले चीज़ मैं क्या करता हूँ कि ये जो इंटरेस्ट रेट है ये साल का इंटरेस्ट रेट है, तो इसे हम महीने का इंटरेस्ट रेट कैलकुलेट करते हैं। तो हम क्या करेंगे कि ये जो सिक्स पॉइंट एट है इसको लेंगे और फिर इसको हम डिवाइड करेंगे ट्वेल्व से, तो हमें मंथली इंटरेस्ट रेट मिल जाएगा दोस्तों। अब ये मंथली इंटरेस्ट रेट हम अपने फॉर्मूला में डालेंगे अपना इंटरेस्ट कैलकुलेट करने के लिए। तो ये जो इंटरेस्ट का कॉलम है यहाँ पे आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा इस तरीके से कि आपका ये जो अमाउंट है वो आप लोगे, आप इसको मल्टीप्लाई करोगे अपने मंथली इंटरेस्ट रेट से जो कि ये है, और फिर आप इसको डिवाइड करोगे हंड्रेड से। तो दोस्तों जो हमें वैल्यू मिलती है वो आपका एक महीने का इंटरेस्ट होता है। तो इसी हिसाब से मैं दूसरे से लेके छठे महीने तक के लिए भी अपना इंटरेस्ट कैलकुलेट कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने छः महीने के लिए हमारा इंटरेस्ट जो है वो कैलकुलेट कर दिया है। अब छः महीने के बाद जैसे मैंने आपको कहा कि एनएससी में जो है वो हर छः महीने में कंपाउंडिंग का बेनिफिट हमें दिखता है दोस्तों। तो अब हम क्या करेंगे कि ये सारा इंटरेस्ट जो है वो ऐड करेंगे और ये इंटरेस्ट ऐड करने के बाद जो अमाउंट मिलेगा वो हम अपने डिपॉजिट में ऐड करके इस बैलेंस में दिखाएंगे दोस्तों।
तो ये जल्दी से मैं यहाँ पे ऑटो सम का जो फॉर्मूला है वो डाल देता हूँ कि ये वाला सम है वो प्लस हम ये वन लाख का जो अमाउंट है वो भी ले लेंगे। और फिर जैसे ही मैं एंटर पे क्लिक करता हूँ आपको यहाँ पे अमाउंट दिखता है, ये जो बैलेंस है वो है one lakh three thousand and four hundred. तो ये जो ऊपर का अमाउंट है थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड वो आपको इंटरेस्ट के नाम पे मिला है पहले महीने से लेके छः महीने तक। तो दोस्तों अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आती है कि सातवें महीने से आपका जो इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा वो इस बैलेंस पे कैलकुलेट होगा। अब तक जो कैलकुलेट हुआ था वो एक लाख के डिपॉजिट अमाउंट पे हुआ था, लेकिन सातवें महीने से आपको इस अमाउंट पे कैलकुलेट करके आपको इंटरेस्ट मिलेगा दोस्तों। तो इसी चीज़ को हम कहते हैं कंपाउंडिंग, यानी कि इंटरेस्ट पे और ज़्यादा इंटरेस्ट मिलना। तो दोस्तों अगर हम यहाँ पे अपना इंटरेस्ट का फॉर्मूला लगाएं तो आपका ये जो अमाउंट है उस चीज़ को हम मल्टीप्लाई करेंगे मंथली इंटरेस्ट रेट से और फिर हम डिवाइड करेंगे इसको हंड्रेड से। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि आपका जो मंथली इंटरेस्ट है वो बढ़ गया है, 585.93 का वैल्यू है और जो पहले आपको मंथली इंटरेस्ट मिल रहा था वो था आपका 566.66। तो ये जो ऊपर का अमाउंट है दोस्तों अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी रुपीज़ का जो एडिशनल इंटरेस्ट आपको मिल रहा है दोस्तों वो आपको इस बैलेंस की वजह से मिल रहा है जिसमें आपके डिपॉजिट पे ये वाले इंटरेस्ट भी ऐड कर दिए हैं, तो आपको इंटरेस्ट पे और ज़्यादा इंटरेस्ट मिल रहा है। तो इसी हिसाब से आपके आठवें से लेके बारह महीने तक आपको यही सेम इंटरेस्ट मिलेगा। तो जल्दी से मैं ये वाला भी इंटरेस्ट कैलकुलेट कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो मैंने सातवें महीने से लेके बारहवें महीने तक जो इंटरेस्ट आपको मिलेगा वो भी कैलकुलेट कर दिया है। अब ये वाला जो इंटरेस्ट है इसको हम ऐड करते हैं, तो ये वाले सेल में हम ऑटो सम का जो फॉर्मूला है वो डालेंगे और सातवें महीने से लेके बारहवें महीने तक का जो इंटरेस्ट है उसको हम ऐड करते हैं और फिर हम ये जो बैलेंस है उसको भी ऐड करेंगे इसमें। तो जैसे ही मैं एंटर पे क्लिक करता हूँ तो आपको जो अमाउंट मिलता है वो होता है one lakh six thousand nine hundred and fifteen. तो क्या हुआ कि आपका जो बैलेंस था उसमें ये वाले इंटरेस्ट भी ऐड कर दिए गए हैं। तो दोस्तों अब क्या होगा कि एक साल बाद आपका ये जो अमाउंट है वो इतना है और ये सारे सेल्स में आपका जो फॉर्मूला है वो हमने डाल के रखा हुआ है दोस्तों। अब हमें सिर्फ यही देखना है कि पाँच साल के बाद कितना अमाउंट होता है। तो ये वाला जो अमाउंट है वो हमें यहाँ पे डालना होगा जो कि है one zero six nine one five point six. तो जैसे ही मैं एंटर पे क्लिक करता हूँ आपका ये इंटरेस्ट ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होगा। फिर छः महीने बाद आपके बैलेंस में ऐड हो जाएगा ये वाले बैलेंस में, और फिर इस बैलेंस पे आपको और ज़्यादा इंटरेस्ट मिलेगा और फिर वापस से छः महीने बाद ये इंटरेस्ट जो है आपके इस बैलेंस में ऐड होके ये वाला बैलेंस आपको मिलेगा। और फिर ये वाले बैलेंस को जो है हम यहाँ पे डालेंगे ताकि आपको तीसरे साल का जो अमाउंट है वो भी आपको मिल जाए। ये वाला वैल्यू भी मैंने यहाँ पे डाल दिया है one one four three zero nine point forty five. तो जैसे ही मैं एंटर पे क्लिक करूंगा छः महीने बाद आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट होकर बैलेंस में ऐड हो गया और वापस से छः महीने बाद नया इंटरेस्ट जो है इस बैलेंस पे कैलकुलेट होकर आपके इस बैलेंस में ऐड हो गया। तो इसी तरह आप पाँच साल तक के लिए अपना NSC का जो मैच्योरिटी अमाउंट है वो कैलकुलेट कर सकते हो। और PPF के कैलकुलेटर में जैसे मैंने आपको बताया कि पंद्रह साल तक आप ये वाला जो बैलेंस है वो आप अपने बैलेंस का जो ये सेल है यहाँ पे आप वो अमाउंट डाल के अपना जो मैच्योरिटी अमाउंट है PPF में वो भी इसमें कैलकुलेट कर सकते हो दोस्तों।
दोस्तों, जहां तक इनकम टैक्स का सवाल है तो PPF में आप इन्वेस्ट करके सेक्शन 80C में डिडक्शन को क्लेम करके अपना इनकम टैक्स बचा सकते हो। सालाना आप डेढ़ लाख रुपए तक PPF में इन्वेस्ट कर सकते हो और वही अमाउंट सेक्शन 80C में आप क्लेम कर सकते हो अपना इनकम टैक्स बचाने के लिए। उसी तरह आपका जो NSC है यानी कि national savings certificate है, उसमें भी आप मैक्सिमम डेढ़ लाख रुपए तक इन्वेस्ट करके अपना डिडक्शन क्लेम कर सकते हो सेक्शन 80C में। दोस्तों, इनकम टैक्स को लेकर और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट करने की ये है कि आपका जो PPF अकाउंट है उसमें जो आपको इंटरेस्ट मिलेगा वो कंप्लीटली टैक्स फ्री होगा, आपको उसमें कोई भी इनकम टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है। दूसरी तरफ NSC में यानी कि national savings certificate में आपका प्रिंसिपल अमाउंट तो आ ही जाएगा, लेकिन जो आपका इंटरेस्ट होगा पांच साल के बाद जो आपको इंटरेस्ट मिलता है उस पे आपको इनकम टैक्स पे करने की जरूरत है दोस्तों, यानी कि NSC का जो इंटरेस्ट है वो टैक्सेबल होता है। दोस्तों, और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट करने की ये है कि आपका ये जो PPF है पंद्रह साल के बाद आपको ऑप्शन रहता है कि आपको ये PPF अकाउंट को क्लोज करना है या फिर नहीं। अगर आपको इसको क्लोज नहीं करना है आप इसको और एक्सटेंड कर सकते हो पांच साल तक के लिए, यानी कि पंद्रह साल बाद अगर आप इसको चाहो तो पांच साल के लिए और एक्सटेंड कर सकते हो विद डिपॉजिट या विदाउट डिपॉजिट के साथ भी। लेकिन दूसरी तरफ दोस्तों NSC जो है वो पांच साल के बाद आपका मैच्योर हो जाएगा और अगर आपको एक्सटेंड करना है यानी कि अगर आपको कंटिन्यू रखना है तो आपको दूसरा national savings certificate इश्यू कराना होगा और वो भी अगले पांच साल तक के लिए लॉक्ड इन होगा दोस्तों। तो दोस्तों ये थोड़े से डिफरेंसेस है PPF और NSC में। जैसे कि मैंने आपको कहा कि आपके दिमाग में एक पर्टिकुलर गोल रहना चाहिए। अगर आपका गोल जो है वो पांच साल तक के लिए है तो आप PPF में इन्वेस्ट नहीं कर सकते, क्योंकि PPF जो है वो पंद्रह साल तक के लिए होता है। और अगर आपके दिमाग में रिटायरमेंट का गोल है, पंद्रह साल या फिर बीस साल या फिर पच्चीस साल बाद आप सोच रहे हो कि आप रिटायर होने वाले हो, तो PPF जो है वो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा। NSC जो है वो बेस्ट ऑप्शन नहीं है, क्योंकि NSC है वो पांच साल तक के लिए ही लॉक्ड इन रहेगा और पांच साल के बाद आपको वो अमाउंट मिल जाएगा दोस्तों। तो इसी तरह से आपका जो गोल है वो आपको दिमाग में रखना चाहिए और उसी तरीके से आपको इन्वेस्ट करना चाहिए दोस्तों। लॉन्ग टर्म गोल्स के लिए PPF बेस्ट ऑप्शन है और मीडियम टर्म गोल्स के लिए NSC बेस्ट ऑप्शन है। और दोस्तों अगर आपका शॉर्ट टर्म गोल है, यानी कि अगर आपको एक या दो साल में थोड़ा सा पैसा इकट्ठा करना है तो आप रिकरिंग डिपॉजिट्स ओपन कर सकते हो, जो कि सिमिलर होता है। हर मंथ में आपको थोड़ा सा अमाउंट इन्वेस्ट करने की जरूरत है और दो या तीन साल बाद आपका एक पर्टिकुलर अमाउंट जो है वो एक्यूमुलेट हो जाएगा और आपका गोल अचीव हो जाएगा दोस्तों।
दोस्तों, अगर आपको PPF में इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है या फिर NSC में इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है ये जानना है तो आप मेरा फ्री एंड्रॉइड ऐप FinCalC भी डाउनलोड कर सकते हो, जो कि मैंने आपके लिए बनाया हुआ है। ये एब्सोल्युटली फ्री है और प्ले स्टोर पे ऑलरेडी अवेलेबल है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया हुआ है दोस्तों। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल FinCalC TV को। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आगे आने वाली ऐसी वीडियोस आप देख सकें। फिर मिलेंगे किसी और पर्सनल फाइनेंस रिलेटेड टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद।